Welcome friends our YouTube channel paramedical career academy में। दोस्तों आज हम यहाँ पर थर्टी एम सी क्यूज करने वाले हैं जो आपके काफ़ी हेल्पफुल रहने वाले हैं हेल्थ एंड मलेरिया इंस्पेक्टर के लिए, C H O community health officer exam के लिए, एन एम के लिए and multipurpose health worker exam के लिए। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। बच्चों को जन्म के समय कौन सा टीका दिया जाता है? तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बीसीजी। क्वेश्चन नंबर टू, चिकित्सीय विधिक पुलिस काउंसलिंग आसरा आदि सुविधाएं सरकार द्वारा एक ही केंद्र पर दी जाती है, वह है। तो दोस्तों इसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ, इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अपराजिता। लेकिन ये जो है आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड नहीं है, इस वजह से मैंने इस पर पहले से राइट नहीं लगाया था, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को मैं छोड़ता हूँ यहीं पे। Question number third, ICDS programme कार्यक्रम शुरू हुआ इस वर्ष में, तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ पचहत्तर में। क्वेश्चन नंबर फोर्थ, निम्नलिखित में से कौन सी सेवा आईसीडीएस के लाभार्थियों को प्रदान नहीं की जाती है? तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा रोजगार। क्वेश्चन नंबर फाइव, प्रोटीन ऊर्जा कुपोषण का पहला सूचक है, तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऊर्जा के अनुसार कम वजन। क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्वाइस्को टर्म इनके द्वारा दी गई है, तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा option D Cecily Williams. Question number seven, बच्चों में मांसपेशियों को गंभीर रूप से अपक्षय होते देखा जाता है इसमें, तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा सूखा रोग, जिसको अपन रिकेट्स बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट, काली खांसी प्राथमिक तौर पर निम्न लोगों का रोग है, तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा नवजात शिशुओं का। काली खांसी को अपन जो है कुकर खांसी भी बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, इनमें से कौन सा एक संक्रामक रोग है? तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको तपेदिक, जिसको अपन टीबी भी बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, जेनु वलगम परिणाम है, तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है फ्लोराइड विषाक्तता का। क्वेश्चन नंबर इलेवन, धात्री माता को पहले छः महीनों के दौरान अतिरिक्त ऊर्जा की आवश्यकता होती है, तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा छः सौ कैलोरी प्रतिदिन। ये क्वेश्चन जो है आपको मैं बता दूं आरआरबी रेलवे के अंदर health and malaria inspector exam में आया हुआ है ऑलरेडी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ, गर्भवती महिलाओं के बीच मतली को कम किया जा सकता है इसके सेवन से, तो इसमें करेक्ट आंसर आएगा आपका छोटे और लगातार भोजन से। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, इनमें से कौन सा एक संयुक्त टीका है? तो इसमें आपका करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन बी डीपीटी। डीपीटी में तीन टीके हैं, डिप्थीरिया, पर्टुसिस और टिटनस। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, सबला योजना जो आईसीडीएस स्तर पर लागू हुई है वह है किशोरियों के लिए।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, लाल रक्त कणिकाओं की जीवन अवधि है। प्रोटीन ऊर्जा कुपोषण में कम हो जाती है। लाल रक्त कणिकाओं की जीवन अवधि, तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रोटीन ऊर्जा कुपोषण में कम हो जाती है। दोस्तों अगर इसका जीवन काल पूछ लेते हैं आरबीसी का, तो आरबीसी जिसको अपन बोलते हैं रेड ब्लड कार्पसल्स, ठीक है, तो इसका 120 दिन की होती है, ठीक है, जीवन अवधि 120 दिन की होती है। क्वेश्चन नंबर 16, जिस संक्रमित मच्छर के काटने से मलेरिया मानव से मानव में फैलता है वह है, तो इसमें आपका करेक्ट आंसर आएगा मादा एनोफिलीज। हर बार आता है ये क्वेश्चन, ठीक है, चाहे आप मल्टीपर्पज़ का मल्टीपर्पज़ हेल्थ वर्कर का एग्जाम दे लीजिए, चाहे आप health inspector, sanitary inspector, malaria inspector का एग्जाम दे लीजिएगा, चाहे आप जो है टीबी हेल्थ विजिटर का दे लीजिएगा, ये क्वेश्चन हर एग्जाम में देखने को मिलेगा आपको। क्वेश्चन नंबर 16। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, 17 पे। हार्मोन जो स्तनों के एल्वियोली को उत्तेजित करता है जिसके परिणाम स्वरूप दूध का उत्पादन होता है वह है, तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रोलैक्टिन। क्वेश्चन नंबर 18, गर्भावस्था के दौरान किस पोषक तत्व की आवश्यकता दुगनी हो जाती है, तो इसमें आपका करेक्ट आंसर आएगा कैल्शियम। क्वेश्चन नंबर 19, कुछ सब्जियों में उपस्थित ऑक्जेलेट निम्न में से किसके अवशोषण में बाधक है, तो इसमें करेक्ट आंसर आएगा लोहा। क्वेश्चन नंबर 20, ऊर्जा उत्पादन करने वाले तीन पोषक तत्व है, तो इसमें आपका करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन सी वसा और कार्बोज और प्रोटीन। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, ट्वेंटी वन, इनमें से किसके निर्माण में लोहा एक आवश्यक तत्व है, तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा option A haemoglobin. Question number twenty two, जिस पोषक तत्व के उच्च सेवन से उच्च रक्तचाप का खतरा बढ़ जाता है वह है, तो इसमें आपका करेक्ट आंसर आएगा सोडियम। क्वेश्चन नंबर 23, खाद्य पिरामिड का आधार बनता है, इसमें करेक्ट आंसर आएगा आपका अनाज और दालों से। क्वेश्चन नंबर 24, साबुत अनाज अच्छे स्रोत है विटामिन बी के। क्वेश्चन नंबर 25, गर्भावस्था के दौरान लौह तत्व की प्रस्तावित आहारीय मात्रा है 35 मिलीग्राम प्रतिदिन। ये बहुत ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये जो एग्जाम है में ऑलरेडी आ चुके हैं और ये जो मैं पेपर दिखा रहा हूँ आपको ओरिजिनल पेपर दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो एक भी क्वेश्चन को आप जो है हल्के में मत लीजिएगा, कहीं पे भी आपके किसी भी एग्जाम में ये रिपीट हो सकते हैं, चाहे आपके हेल्थ इंस्पेक्टर का एग्जाम हो, चाहे आपके मलेरिया इंस्पेक्टर का हो, चाहे SANITARY INSPECTOR का हो, चाहे आपके मल्टीपर्पज़ हेल्थ वर्कर का हो, चाहे आपके एएनएम का हो, चाहे आपके सीएचओ का हो। आपने देखा होगा राजस्थान सीएचओ में इसी लेवल के सारे क्वेश्चंस आए थे, ठीक है। तो बहुत ही इजी पेपर होता है सीएचओ का। अभी सीएचओ की भर्ती चल रही है आपके हरियाणा सीएचओ की, यूपी सीएचओ का भी एग्जाम लगा है जस्ट, और अभी आपके जो है वापिस ही MPCHO की वैकेंसी आ चुकी है। MPCHO में भी इसी टाइप के क्वेश्चन देखे गए हैं। एमपी में जो है दो बार सीएचओ की वैकेंसी आ चुकी है और अभी आपके लेटेस्ट में जो है जम्मू सीएचओ की वैकेंसीज है और हरियाणा सीएचओ की वैकेंसी है और बिहार सीएचओ की वैकेंसीज है। तो सबसे बड़ी भर्ती अभी प्रेजेंट टाइम पे जो है आपके बिहार और मध्य प्रदेश की है। तो उन सभी के लिए यहाँ पर रेगुलर जो है मैं वीडियो डाल रहा हूँ स्टडी से रिलेटेड, तो प्लीज़ आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि सभी बच्चों को इसका फ़ायदा मिल सके। गर्भावस्था में औसतन वजन में बढ़ोतरी होनी चाहिए, तो इसमें करेक्ट आंसर आएगा आपका 10 से 12 किलोग्राम। क्वेश्चन नंबर 27, गर्भवती महिलाओं में कब्ज का उपचार इनके सेवन से किया जा सकता है, केवल तरल पदार्थ से। क्वेश्चन नंबर 28, गर्भावस्था में गर्भावस्था का आकार बढ़ने से होता है जलन और एसिडिटी। क्वेश्चन नंबर 29, छोटी चेचक से बचाव के लिए प्रस्तावित टीका है वेरिसेला। क्वेश्चन नंबर 30 और लास्ट क्वेश्चन, एमएमआर वैक्सीन को प्रस्तावित किया जाता है इसकी रोकथाम के लिए, तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा खसरा। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। Thank you for watching this video.